नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम Ye Desh He Hamara. इस सेंसिटिव मामले में BJP also wants to play politics क्योंकि ये चुनाव का माहौल है।
पॉलिटिक्स उस महिला के खिलाफ बोल रहे हैं जिस महिला के साथ दुर्व्यवहार हुआ है, विक्टिम शेमिंग कर रहे हैं। शर्म आनी चाहिए।
ये पॉलिटिक्स कर रही है, ये पॉलिटिक्स कर रही है।
आप पूरी तरह से निर्लज हैं, आप पूरी तरह से बेशर्म हैं। करीबी तो थी, सांसद थी वो, वही तो मैं भी कह रही हूँ।
चीफ मिनिस्टर को जबरदस्ती राजनीति के लिए भारतीय जनता पार्टी घसीट रही है।
अगर बदसलूकी करी तो विभव कुमार के साथ मुख्यमंत्री चार्टर्ड प्लेन में लखनऊ में चाट खिलाने लेके गए थे क्या? जवाब दीजिए इस बात।
इस देश में एक पार्टी है जो बलात्कारियों को रिहा करती है जेल से, उन्हें माला पहनाती है, उनके पैर छूती है, उसका नाम है भारतीय जनता पार्टी।
बात नहीं करेंगे।
उस अपराधी को वो निर्लज्ज बेशर्म मुख्यमंत्री अपने साथ लखनऊ का प्रेस कॉन्फ्रेंस ले जाता है। एक निर्लज्ज नेता उत्तर प्रदेश में कहता है कि इससे बड़े महत्वपूर्ण मसले हैं, आप अपने आप को एक्सपोज कर रहे हैं।
इतना घटियापन कहां से लाते हो? इतनी निर्लज्जता कहां से लाते हो?
बिल्कुल नहीं, मैं
एक सेकेंड।
इतनी बेशर्मी कहां से लाते हो?
सुनिए।
आप देख रहे हैं Ye Desh He Hamara अमीश देवगन के साथ।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम Ye Desh He Hamara. कोर्ट की लंबी लड़ाई के बाद दिल्ली सूबे के मुख्यमंत्री arvind kejriwal चुनाव प्रचार के नाम पर 22 दिन की जमानत लेकर जेल से बाहर आए। पूरी रणनीति बनी, ताबड़तोड़ चुनाव प्रचार का ब्लूप्रिंट तैयार हुआ। व्यूअर्स, दिल्ली से लेकर यूपी, यूपी से लेकर पंजाब, महाराष्ट्र में चुनाव प्रचार के लिए पूरी ताकत झोंकने का प्लान था। लेकिन इसी बीच arvind kejriwal के निवास स्थान पे यानी सीएम हाउस में पिटाई कांड का ऐसा बम फूटा, सिर्फ आम आदमी पार्टी ही नहीं बल्कि पूरा इंडिया अलायंस इसमें घिर गया। अखिलेश यादव से लेकर कांग्रेस पार्टी तक तय नहीं कर पा रहे कि इस घटना चक्र का सामना कैसे किया जाए। इस बीच स्वाति मालीवाल ने एफआईआर दर्ज करा दी है और एफआईआर में जो आरोप लगाए गए हैं वो रोंगटे खड़े करने वाले हैं, जिसका पूरा विवरण खुलासा मैं आज Ye Desh He Hamara मैं आपके समक्ष रखूंगा। इस बीच स्वाति मालीवाल की मेडिकल रिपोर्ट भी आ गई है और सूत्रों का कहना है कि स्वाति मालीवाल के चेहरे पर अंदरूनी चोट के निशान है। लेकिन आज सबसे बड़ा प्रश्न है कि आप बीच चुनाव में आम आदमी पार्टी और इंडिया अलायंस को एक बड़ा सियासी पॉलिटिकल सेटबैक लग गया है। आज इसी बड़े सवाल पर जनता जनार्दन के बीच होगा Ye Desh He Hamara का आज का एडिशन।
swati maliwal पिटाई कांड में कई दिनों की लुका छुपी के बाद दिल्ली पुलिस ने आखिरकार arvind kejriwal के पीए विभव कुमार को अरेस्ट कर लिया, लेकिन आम आदमी पार्टी और बीजेपी दोनों तरफ से सियासी हमलों का दौर जारी है।
जेल की धमकी देकर, सजा की धमकी देकर swati maliwal जी पर दबाव बनाया जा रहा है, उनको इस षड्यंत्र का हिस्सा बनाया जा रहा है।
ये आम आदमी के जो नेता हैं, ये झूठ के ही बुनियाद पर बनी पार्टी है और इसकी क्रेडिबिलिटी ज़ीरो नहीं, माइनस में है। महिलाओं के अपमान के बाद आपकी चुप्पी क्यों है? बीजेपी ने रचा तो आप, आप क्यों चुप हैं?
आम आदमी पार्टी के पीछे पड़ गए हैं ये लोग, एक के बाद एक, एक के बाद एक ये हमारे नेताओं को जेल में डालते जा रहे हैं। इन्होंने मेरे को जेल में डाल दिया, मनीष सिसोदिया को जेल में डाल दिया, सत्येंद्र जैन को जेल में डाल दिया, संजय सिंह को जेल में डाल दिया, आज मेरे पीए को जेल में डाल दिया। अब ये कह रहे हैं राघव चड्ढा अभी अभी लंदन से लौटे हैं, कह रहे हैं राघव चड्ढा को भी जेल में डालेंगे। थोड़े दिन में कह रहे हैं सौरभ भारद्वाज को भी जेल में डालेंगे, आतिशी को भी जेल में डालेंगे।
लेकिन हैरानी की बात यह है कि पहले खुलकर पिटाई की बात कबूल करने वाली आम आदमी पार्टी अब अपना स्टैंड बदल रही है।
arvind kejriwal जी के आवास पर swati maliwal जी मिलने के लिए पहुंची थी। विभव कुमार जी वहां पे आते हैं और उन्होंने swati maliwal जी के साथ बहुत बदतमीजी की, अभद्रता की।
swati maliwal जी के ना कपड़े फटे हुए हैं, ना swati maliwal जी दर्द से कराह रही हैं, ना swati maliwal जी के सर पे चोट लगी हुई है। जो कुछ शिकायत में लिखाया गया वो सब सरासर झूठ है।
इसी बीच दिल्ली में हुई राहुल गांधी की रैली में kejriwal को न्योता नहीं भेजा गया।
प्रियंका जी ने बड़ा स्पष्ट तौर पे उस दिन कहा, यूपी में कहीं भी किसी महिला के साथ दुर्व्यवहार की कोई घटना सामने आए, कांग्रेस पार्टी उस महिला के साथ खड़ी है और कानूनी प्रक्रिया चलनी चाहिए, जांच होनी चाहिए, तथ्यों को सबके सामने आना चाहिए।
लेकिन बड़ा सवाल यह है कि क्या विभव कुमार की गिरफ्तारी के बाद सीएम हाउस के पिटाई कांड का पूरा सच सामने आ पाएगा? आज इसी मुद्दे पर होगी जनता के बीच वीकेंड की जोरदार बहस।
आज की चर्चा के बड़े मुद्दे हैं, स्वाति से मारपीट के पीछे क्या कोई बड़ा स्कैंडल है जिसकी ओर इशारा है? महिला सम्मान के मुद्दे पर क्या इंडिया अलायंस घिर गया है? दूसरा बड़ा मुद्दा, आम आदमी पार्टी ने बैठे बिठाए बीजेपी को एक बड़ा पॉलिटिकल मुद्दा दे दिया है। ये तीन बड़े सवाल हैं आज के और बड़े मुद्दे हैं। लेकिन मेरे साथ कौन-कौन मेहमान है, आइए परिचय करा देता हूं। मेरे साथ आज के इस कार्यक्रम में शाजिया इल्मी है, भारतीय जनता पार्टी के नेता। मेरे साथ सत्य प्रकाश मिश्रा हैं, जनता दल यूनाइटेड के बड़े नेता। राजकुमार भाटी है, समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता और प्रवक्ता। विवेक श्रीवास्तव है मेरे साथ, लेफ्ट के नेता। आप तमाम लोगों का अभिनंदन है, जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन करिए तमाम मेहमानों का।
लेकिन आज की चर्चा को शुरू करने से पहले मुझे बताना बहुत जरूरी है कि एफआईआर में क्या-क्या लिखा गया है। अरविंद kejriwal के आवास के ड्राइंग रूम में विभव ने बदसलूकी करी है। विभव ने कहा, विभव कुमार कौन है? अरविंद kejriwal के पर्सनल असिस्टेंट हैं, सेक्रेटरी हैं। विभव ने कहा तेरी औकात क्या है, तुझे सबक सिखाएंगे। विभव ने मुझे सात से आठ थप्पड़ मारे, मैं चिल्लाती रही स्वाति मालीवाल। विभव ने मुझे घसीटा, जानबूझकर मेरी शर्ट खींची, मेरी शर्ट के बटन खुल गए, मैं जमीन पर गिरी, सिर पर मेज लग गया। मैं चिल्लाती रही, विभव छाती, पेट और निचले हिस्से में मुझे मारता रहा लातों से। मैं गहरे सदमे में थी। मैंने 112 नंबर पर शिकायत करी। विभव ने कहा तुझे जो करना है तू कर ले, हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती क्योंकि हम मुख्यमंत्री के लोग हैं। विभव सिक्योरिटी गार्ड्स को लेकर आया, उन्होंने मुझे जाने को कहा। उसके बाद मुझे खुद को संभालने और शिकायत दर्ज कराने में तीन दिन लग गए। इसके अलावा इस एफआईआर की कॉपी मेरे पास जो है उसमें कुछ ऐसी बातें हैं जो शायद मैं बोल नहीं पाऊंगा और शायद आप लोग सुन नहीं पाएंगे। इस एफआईआर में जो बातें एक आप बीती है स्वाति मालीवाल की, और कोई स्वाति मालीवाल राज्यसभा सांसद है आम आदमी पार्टी की, और कोई दूसरा घर नहीं था, सीएम आवास में ये सब कुछ हुआ है। और पूरा इंडिया अलायंस इस मुद्दे के ऊपर इसे छोटा मुद्दा बता रहा है बीते तीन दिनों से कि कोई ये मुद्दा ही नहीं है। अखिलेश यादव ने तो सार्वजनिक मंच पे इस बात को बोला। प्रियंका जी कह रही है कि हम इंसाफ दिलवाने के लिए लड़ाई लड़ लेंगे, लेकिन कोई कुछ नहीं कर रहा। उदित राज जी कह रहे हैं ये सब कुछ बीजेपी की करनी है। शाजिया इल्मी, क्या आपको लगता है ये कोई सामान्य बात है जो हुआ है?
देखिए, जो बयान आपने पढ़ा बहुत ही तकलीफदेह है और मुझे लगता है शर्म की बात है कि इस पर सवालिया निशान उठाए जा रहे हैं। एक तरफ अरविंद kejriwal हैं जिनका मौन एक बहुत बड़ी कहानी बताता है। सोचिए, सीएम आवास के घर में सीएम साहब के पीए, सीएम साहब के आदेश के बाद किस तरह से एक महिला, वो भी स्वाति मालीवाल जो कि उनकी पुरानी साथी है। मैंने अन्ना हजारे आंदोलन से ज्वाइन किया था, वो स्वाति मालीवाल पीसीआरएफ, कबीर और परिवर्तन के दिनों से उनकी पुरानी साथी रही हैं, जो महिला सांसद भी हैं और बता दें कि दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष रही हैं, बिल्कुल निर्भीक रही हैं वो। उनके साथ जो बदसलूकी हुई है और जो बदतमीज़ी हुई है वो हम देख रहे हैं, सुन रहे हैं, रोना आ रहा है सुनकर। और इससे ज़्यादा अमीश जी, अगर वो तस्वीरें आप देख लें जिस तरह से मेडिकल के बाद स्वाति निकली हैं, कोई वो कह नहीं पा रही है, वो चल नहीं पा रही है, उनकी शरीर में कितनी पीड़ा और दर्द है ये देखकर अफसोस हो रहा है।
वो चल नहीं पा रही है,
और ये लोग हैं कि इस पर भी राजनीति कर रहे हैं, अभी भी विभव को बचाने की कोशिश की जा रही है। बहुत ही करीबी है।
लेकिन कांग्रेस, लेकिन उदित राज ने बोला, जो कि आम आदमी पार्टी और इंडिया अलायंस के जॉइंट कैंडिडेट हैं, उन्होंने बोला कि ये सब कुछ बीजेपी करवा रही है।
कितनी शर्म की बात है कि एक महिला की बात मानने के बजाय जो महिला जिसके साथ इस तरह से बदसलूकी हुई है, मारपीट हुई है, वो महिला को झूठा कह रहे हैं, वो विक्टिम शेमिंग कर रहे हैं, वो कह रहे हैं महिला गलत है। और हम लोग ने किसी तरह से इस महिला से कहा है कि वो झूठा बयान दे।
जी
सोचिए क्या मानसिकता है इन लोगों की।
ठीक है, ठीक है विवेक, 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 ये विषय राजनीतिक विषय बन गया है अब, क्योंकि ये चुनावों का माहौल है। क्या आपको लगता है कि राजनीति इस पूरे मामले के अंदर इंडिया अलायंस सवालों के घेरे में आ गया है?
बिल्कुल नहीं आया है।
क्यों?
और मैं तो चाहूंगा कि इस विषय को और उठाया जाए और भारतीय जनता पार्टी और उठाए और खुद एक्सपोज हो। आप मुझे एक बात बताइए, जब इसी स्वाति मालीवाल को घसीट घसीट के जंतर मंतर पे पुलिस वालों ने पीटा था, आप कहां थी?
आप मौजूदा, आप मौजूदा, आप मौजूदा क्यों नहीं बात कर रहे हैं?
नहीं नहीं नहीं, मौजूदा मत बोलिए।
आप क्यों भाग रहे हैं?
महिला महिला सुनिए, प्रियंका गांधी, प्रियंका गांधी जी के बयान का मैं स्वागत करता हूं, जिन्होंने कहा है किसी भी पार्टी, किसी भी संस्था, कोई ऑर्गेनाइजेशन हो, महिला महिला है, उसके साथ खड़ा होना चाहिए।
शाजिया, शाजिया आपके बीच में नहीं बोले, एक मिनट दीजिए,
आप खड़ी हुई थी तब? आपकी पार्टी खड़ी हुई थी?
सब खड़े हुए थे, सब खड़े हुए थे, एक्शन लिया जा रहा था।
स्वाति माल, जस्ट अ मिनट, ये
आप बात को बदलिए नहीं।
एक शाजिया, शाजिया जी
नहीं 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 नहीं,
आप
एक मिनट दीजिए, शाजिया जी उनको अपनी बात को एक मिनट दीजिए।
ये नहीं खड़े हुए थे जब उसी स्वाति मालीवाल को वही बृजभूषण शरण सिंह, जिसके लड़के को उन्होंने टिकट दिया है, वो बृजभूषण शरण सिंह जिसके ऊपर रेसलिंग करने वाली लड़कियों ने महिला उत्पीड़न का आरोप लगाया, इन्होंने प्रोटेक्ट किया उसको।
सर एक सेकेंड, सर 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 मुझे मुझे आपको विवेक, विवेक जी, विवेक जी, आप आप बड़े पुराने नेता हैं, मैं आपका बड़ा सम्मान करता हूं।
ये स्वाति मालीवाल की कहानी सुनाएंगी। जी जी,
देखिए एक चीज को आप अवॉइड नहीं कर सकते।
अब मैं आता हूं स्वाति मालीवाल पे।
ये नहीं नहीं क्या नहीं नहीं बीजेपी क्यों करा रही है, ये क्यों लग कह रहा है इंडिया अलायंस?
हाँ नहीं, मैंने कहा ही नहीं अभी तक, ये मैं इस पे नहीं आया।
नहीं नहीं आपने नहीं कहा, लेकिन उदित राज ने कहा, आपके जॉइंट कैंडिडेट ने, बाकी नेताओं ने कहा, अखिलेश जी ने बोला छोटा सा मामला है,
हाँ, अब आप सुन सुनिए जी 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 जी, अब देखिए, सबसे पहली चीज, सबसे पहली चीज इन्होंने कहा, इन्होंने कहा कि साहब ये कहा गया कि मैं मुख्यमंत्री के आदमी हैं, आप हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती।
ये छोटा सा मामला है,
भाई मुख्यमंत्री के क्लोज तो सभी थे।
इन्होंने नहीं कहा, एफआईआर में स्वाति मालीवाल ने
हाँ नहीं, इन्होंने कोट किया, हाँ इन्होंने
एफआईआर
कहा।
कोट किया ना, आपने कोट किया, स्वाति मालीवाल ने कहा, तो क्या स्वाति मालीवाल चीफ मिनिस्टर के क्लोज नहीं थी?
में है, स्वाति मालीवाल ने कहा है,
राज्यसभा की मेंबर पार्लियामेंट।
तो आप स्वाति मालीवाल पर आक्षेप लगा रहे हैं, तो स्वाति मालीवाल पर आक्षेप
सुनिए, परिवर्तन के दिनों से, आप
एक सेकंड, एक सेकंड,
लगा रहे हैं।
सुनिए पहले, परिवर्तन के दिनों से, एनजीओ के दिनों से ये सभी बच्चे, सभी यंगस्टर्स इकट्ठे थे।
तीस सेकंड, तीस सेकंड,
विभव भी थे, स्वाति मालीवाल भी थी, नवीन जयहिंद भी बाद में जुड़े, ये सब साथ थे, सब कोलीग्स हैं, सालों तक सबने काम किया, ठीक।
तो तो तो
ये पहली चीज। तो दूसरी, तो अब ये डिवाइड जो क्रिएट की जा रही है, ये सीएम के लोग हैं, ये सीएम के लोग नहीं हैं, और जबरदस्ती जो
तो अरे वो
आप कहना क्या चाह
सीएम को कैटेगरी में
सांसद थी,
रहे हैं?
चीफ मिनिस्टर को, चीफ मिनिस्टर को जबरदस्ती राजनीति के लिए भारतीय जनता पार्टी घसीट रही है।
वो सांसद थी भाई, वो करीबी तो थी, सांसद थी वो, वही तो मैं भी कह रही हूँ।
महिला उत्पीड़न से इनका कोई लेना देना नहीं, स्वाति मालीवाल से इनका कोई लेना देना नहीं है।
ठीक है, ठीक है, आपने अपनी बात को रखा, आपने अपनी बात को रखा। बार बार यह कहा जा रहा है कि बीजेपी घसीट रही है, क्या बीजेपी भी इस सेंसिटिव मामले पे, मेरा here my question, इस सेंसिटिव मामले में BJP also wants to play politics?
सोचिए,
क्योंकि ये चुनाव का माहौल है।
पॉलिटिक्स, दरअसल पॉलिटिक्स इंडिया अलायंस कर रहा है, ये जानते हुए कि एक महिला के साथ दुर्व्यवहार हुआ है, उसको मारा पीटा गया है। हमारे देश के इतिहास में ऐसा कभी वाकया नहीं आया कि सीएम आवास के घर में सीएम की करीबी जो उनकी पुरानी साथी हैं उनको मारा पीटा जा रहा है, और इसके ऊपर ना बोलना असल में राजनीति है। उस पर बोलना हर एक इंसान का फर्ज है और हक है, और मैं बोलूंगी, और मैं बोलूंगी।
पैंसठ हजार केस एक महीने में महिला उत्पीड़न के उत्तर प्रदेश में देंगे ये उत्तर?
नहीं नहीं, देखिए देखिए महिला उत्पीड़न के केस, अभी तो मुख्यमंत्री के आवास में महिला उत्पीड़न हुआ है।
पैंसठ हजार केस, इनका मॉरल राइट नहीं है।
मैं रुख करता हूं राजकुमार भाटी जी का और फिर मैं आता हूं सत्यप्रकाश जी के पास। राजकुमार भाटी जी, अखिलेश जी को यह छोटा मामला क्यों दिख रहा था? क्या आपको लगता नहीं है कि इस मामले में जिसमें सेंसिटिव होना चाहिए था उसमें समाजवादी पार्टी ने बहुत ही हल्का बयान दिया?
एक तो आप आप तीन चार बार रिपीट कर चुके हैं, अखिलेश जी ने ये कहा ही नहीं, शब्द उन्होंने प्रयोग ही नहीं किया कि छोटा मामला है। अखिलेश जी ने कहा विषय विषय और भी हैं, और ये बात तो
इससे बड़े मामले हैं तो ये मामला महत्वपूर्ण नहीं है, इससे और महत्वपूर्ण मामले हैं तो ये मामला महत्वपूर्ण नहीं है।
देखो जैसा जैसा साजिया जी को बोलने दिया गया मुझे भी बोलने दिया जाए।
मैं बिल्कुल दे रहा हूं, आपका एक मिनट है।
ये बात तो swati maliwal ने खुद कही है ट्वीट करके। उन्होंने कहा कि मेरे विषय को राजनीतिक विषय न बनाया जाए, देश में और भी विषय हैं चर्चा के लिए, चुनाव चल रहे हैं। ये swati maliwal ने खुद ट्वीट किया। अब मैं आता हूं विषय पे। इसके दो पहलू हैं, एक आपराधिक पहलू, एक राजनीतिक पहलू। आपराधिक पहलू में मैं साजिया इल्मी जी के एक एक शब्द से सहमत हूँ। ये बहुत पीड़ादायक, उन्होंने शुरुआत की थी कि ये केस बहुत ही पीड़ादायक है, बिल्कुल पीड़ादायक है, और स्वाति मालीवाल की एक एक बात पर विश्वास करना चाहिए और उसमें उतनी ही सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, चाहे विभव कुमार हो चाहे कोई हो, जो भी दोषी हैं उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। अब आते हैं इसके राजनीतिक पक्ष पे। राजनीतिक पक्ष में आम आदमी पार्टी ने और इंडिया गठबंधन ने बढ़त ले ली है, क्योंकि आम आदमी पार्टी के दूसरे तीसरे नंबर के नेता संजय सिंह ने सबसे पहले जब बीजेपी भी नहीं बोली थी तब उन्होंने कहा स्वाति मालीवाल के साथ गलत हुआ है, हम उसके साथ हैं, उसके उसके साथ न्याय किया जाएगा।
और उसके बाद लखनऊ ले गए, और उसके बाद लखनऊ ले गए, मतलब उनको दोषी करा जाएगा, उसके बाद लखनऊ ले गए, लखनऊ से अमृतसर ले गए, मतलब कमाल का कमाल की सजा दी जा रही है उनको, मुख्यमंत्री के साथ चार्टर्ड प्लेन में घुमाया जा रहा है।
दूसरी तरफ नहीं, मैं बता जब तक उस समय तक उस समय तक उस समय तक स्वाति मालीवाल ने उस समय तक स्वाति मालीवाल ने कोई शिकायत नहीं दी थी।
अच्छा एक बार
अरे पता तो होगा अंदर क्या हो रहा है।
जब वो लखनऊ ले गए थे स्वाति मालीवाल ने कोई एफआईआर नहीं दी थी।
तो संजय सिंह ने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस, ना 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 एक सेकेंड आप रुकिए, आपने आपने क्या बोला?
अब देखिए, अगर आप भी बोलेंगे मैं भी बोलूंगा।
नहीं नहीं बिल्कुल आपने एक डेढ़ मिनट बोला, आपने बोला कि तब तक कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस, तब तक स्वाति मालीवाल ने कुछ नहीं बोला था, यही बोला गया।
जी जी,
सुना आप लोगों ने, हाँ या ना? व्यूअर्स आपने भी सुना, लेकिन इन्होंने ही बोला, इन्होंने बोला संजय सिंह ने पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी थी।
ये नहीं बोला, ये बोला कि एफआईआर नहीं दी थी। नहीं, पहले आप आप शब्दों को मत तोड़ो मरोड़ो।
जब संजय सिंह ने कह दिया, अब संजय सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी और संजय सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बोला कि स्वाति मालीवाल के साथ विभव कुमार ने बदसलूकी करी, यही शब्द है और इसको ऑन रिकॉर्ड कोई चेक कर सकता है। अगर बदसलूकी करी तो विभव कुमार के साथ मुख्यमंत्री चार्टर्ड प्लेन में लखनऊ में चाट खिलाने लेके गए थे क्या? जवाब दीजिए इस बात का।
मैं बोलता हूं, एक तो अमीश जी का और साजिया जी का गुस्सा एकदम जायज है, मैं उससे सहमत हूं।
बोलिए,
आपका गुस्सा
लेकिन
आपको गुस्सा नहीं आ रहा है?
नहीं है?
क्यों नहीं गुस्सा कर रहे हैं?
आपको गुस्सा नहीं आ रहा है? आपको गुस्सा नहीं आ रहा है? आप सब लोग को गुस्सा नहीं आ रहा है?
अगर आपने तय कर लिया है कि बोलने नहीं देंगे
सबको आ रहा है गुस्सा,
नहीं नहीं नहीं,
तो मैं बैठ जाता
आपको भी
आप
हूं,
गुस्सा आ रहा है।
बोलिए,
आप मेरा,
आप चिल्लाती रहें,
आप बोलिए,
अरे बोलिए आप ना,
मैं बैठ जाता हूं, मेरी
बोलिए,
वो तो आपका तरीका है, वो तो आपका तरीका है कहने का, चुप कराने का।
बात सुनी जाए। अरे तरीका तो आपका खराब दिखाई दे रहा है,
आप बोलिए, बोलिए।
बोलिए बोलिए आप।
बोलने देंगे? अगर बोलने दें तो बोलूं।
नहीं मिर्ची नहीं,
अरे एक्टिंग ना कीजिए भाई साहब, सब बोलने दे रहे हैं।
अरे एक्टिंग नहीं कर रहा मैं, आप बीच में चिल्ला रही हैं।
नहीं ना कीजिए प्लीज, ना कीजिए।
अब ये बोलेंगे नहीं, भड़केंगे, बोलेंगे नहीं।
अब बोलेंगे नहीं, अब इसको इस्तेमाल करेंगे ताकि कहना ना पड़े।
लेकिन ये गुस्सा उस समय भी होना चाहिए था जब हमारे देश की प्रतिभावान बेटियां जो अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा में मेडल जीत कर लाती हैं, तब वो कई महीने तक जंतर मंतर पर बैठी रही और इनके होठ सिले रहे, इनकी पार्टी के होठ सिले रहे, इनकी सरकार मौन बैठी रही, इनकी पुलिस मौन बैठी रही, और उस सांसद के खिलाफ जिसके खिलाफ लिखित शिकायत भी थी, पुलिस ने जांच की, चार्जशीट दाखिल की, अरेस्टिंग तक नहीं हुई, उसे पार्टी से नहीं निकाला
उसी को टिकट दिया।
सही, आपने बिल्कुल सही बोला,
गया, और बीजेपी का एक नेता का मुंह नहीं खुला कि हमारी बेटियां वो भी थी।
लेकिन लेकिन बृजभूषण की टिकट कटी, बृजभूषण को चार्टर्ड प्लेन में क्या नरेंद्र मोदी अमित शाह ने घुमाया?
क्या हमारी बेटी केवल बीजेपी की बेटी है? जो बीजेपी को समर्थन नहीं करते वो बेटियां बेटियां नहीं है।
पॉइंट ये है। जी जी जी, मैं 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 ऑडियंस की बात जाऊंगा, लेकिन सत्यप्रकाश जी, क्या इंडिया अलायंस भी पॉलिटिक्स कर रहा है? क्योंकि इंडिया अलायंस वाले फंस गए इस पूरे मामले के अंदर।
देखिए, पॉलिटिक्स को थोड़ा देर अलग रखा जाए, लेकिन एक बात तो आपको समझ में आ गया ना इस पूरी घटना से, एक बेशर्म, बेहया, निर्लज्ज मुख्यमंत्री के आवास में घटना आपराधिक होती है, उस अपराधी को वो निर्लज्ज बेशर्म मुख्यमंत्री अपने साथ लखनऊ के प्रेस कॉन्फ्रेंस में ले जाता है। एक निर्लज्ज नेता उत्तर प्रदेश में कहता है कि इससे बड़े महत्वपूर्ण मसले हैं, क्योंकि उस निर्लज्ज नेता को स्त्री अपराध, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, वो निर्लज्जता है, बिल्कुल नहीं।
शब्दों की मर्यादा बनाए रखें तो आपके लिए भी बेहतर होगा, मेरे लिए बेहतर होगा। अगर शब्दों की मर्यादा रखें तो ज्यादा बढ़िया
आपके बीच में वो शांत
आपके बारे में नहीं बोले, आप बोलिएगा।
होगा।
बालबानी जी, उनको एक मिनट दीजिए,
वो
ऐसे शब्दों की
मैं आपको मौका दूंगा, मैं आपको
निर्लज्ज व्यक्ति को,
छूट देता है न्यूज
मौका दूंगा।
उस निर्लज्ज व्यक्ति को एक महिला पर हुए अपराध
18, गाली गलौज की न्यूज 18 छूट देता है।
नहीं देता,
कमतर लगते हैं,
नहीं, न्यूज 18 की सहमति है इसमें,
नहीं नहीं,
बिल्कुल नहीं। उस
इस इस
गाली क्या दी?
निर्लज्ज व्यक्ति को नहीं,
निम्न स्तरीय भाषा की सहमति है।
नहीं नहीं, पर गाली क्या दी?
निर्लज्जता है, हिंदी का शब्द है, निर्लज्ज
नहीं नहीं, ये गाली होती है निर्लज्ज और बेशरम,
पर उनको एक मिनट तो बोलने
है वो,
ये निर्लज्ज और बेशरम गाली होती है।
का अधिकार है।
निर्लज्ज है, बेशर्म है, क्योंकि उस व्यक्ति को स्त्री पर हुए अपराध कमतर लगते हैं, उसको बाकी मुद्दे अच्छे लगते हैं। अभी आता हूं मैं प्रियंका गांधी जी पर। प्रियंका गांधी ने बहुत बड़ा दिल दिखाते हुए कहा कि मैं स्वाति मालीवाल के साथ हूं, तो राधिका खेड़ा के साथ क्यों नहीं खड़ी हुई वही प्रियंका गांधी जब उनकी पार्टी के में अत्याचार हुआ?
पॉइंट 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 क्या जी
प्रियंका चतुर्वेदी के साथ क्यों नहीं खड़ी हुई जब उनके साथ अत्याचार हुआ?
नहीं, लेकिन लेकिन अपशब्द बोलने वाले निर्लज्ज आदमी को यह बता दिया जाए कि यह शब्द प्रयोग नहीं किए हमारे नेता ने।
आप बीच में नहीं बोलेंगे, आप भी अपशब्द, निर्लज्ज बोलना अपशब्द नहीं है, निर्लज्ज बोलना अपशब्द नहीं है, निर्लज्ज बोलना अपशब्द नहीं है, बेशर्म बोलना अपशब्द नहीं है।
जो ये निर्लज्ज आदमी बार बार गलत शब्दों का प्रयोग कर रहा है, वो शब्द हमारे नेता ने प्रयोग नहीं किए।
जब आप में लाज बची नहीं तो आप निर्लज्ज हैं।
निर्लज्जता यहां दिखाई देती है।
जिसमें लाज नहीं बचती वही निर्लज्ज है ना, जिसमें शर्म नहीं बचती उसी में बेशर्म है ना।
कितने झूठे आदमी यार, निर्लज्ज झूठा होता है।
चुप चुप रहिए, चुप रहिए पहले भाटी जी।
जो झूठा आदमी है वही बेशरम है। आप पहले पता, पहले खंडन हो चुका, फिर भी बेशर्मी से झूठ बोले जा रहे हो, फिर भी निर्लज्जता दिखा रहे हो लगातार।
आप महिला, आप महिला, ये तो आप, आप अपने आप को खुद, आप अपने आप को एक्सपोज कर रहे हैं।
इतना घटियापन कहां से लाते हो? इतनी निर्लज्जता कहां से लाते हो?
बिल्कुल नहीं।
एक सेकेंड,
मैं सुनिए, अगर महिलाओं के लिए,
इतनी बेशर्मी कहां से लाते हो? क्या ये क्या ये एनडीए से सप्लाई होती है?
एक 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 सेकेंड, दस सेकेंड,
अगर महिलाओं के लिए, अगर महिलाओं की लड़ाई के लिए जान भी देनी पड़े तो सत्यप्रकाश मिश्रा देगा।
कहां से इतनी निर्लज्जता लाते हो?
सिंपल सवाल है।
साक्षी मलिक से मिलो जाके, साक्षी मलिक से मिलो,
आप नहीं देंगे, आप नहीं देंगे, ये दिख रहा है, ये दिख रहा है।
ठीक है, ओके ओके, एक सेकेंड, एक
साक्षी मलिक से मिलो जाके।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं।
सेकेंड। अब अब आप राजकुमार भाटी, राजकुमार भाटी, राजकुमार भाटी,
साक्षी मलिक देश की बेटी नहीं है,
मैं है देश की बेटी
राज,
साक्षी मलिक देश की बेटी नहीं है।
है, है, मैंने माना है, डिबेट में माना है, बिल्कुल है।
जान तो जान बयान तक नहीं दिया।
एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड।
अरे जान तो
गलत है
देखिए मैं
जान बयान तक नहीं दिया।
बृजभूषण सिंह, बृजभूषण सिंह गलत था।
मैं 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 निवेदन कर रहा हूं, एक सेकेंड, अब शांत हो, अब आप शांत हो जाइए। आपने आपकी बात पूरी सुनी गई, अब आपकी बारी है, फिर मैं विवेक जी आपकी बात आ रहा हूं और ऑडियंस भी मेरे साथ कुछ वहां पर लड़कियां भी बैठी हैं, वो भी सवाल पूछना चाहती है, मेरे युवा मित्र भी बैठे हैं, वो भी सवाल पूछना चाहते हैं। आप बोलिए, आपकी आपत्ति थी कुछ बातों के ऊपर।
पहले मेरी आपत्ति ये थी,
मेरा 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 सीधा पॉइंट ये है, क्या बैठे बिठाए बैठे बिठाए आम आदमी पार्टी ने, इसको पॉलिटिकल सवाल समझिए, आम आदमी पार्टी ने इंडिया अलायंस की लुटिया डुबाने का काम किया है और कुल मिलाकर उत्तर प्रदेश, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, यहां सबके चुनाव होना बाकी है। क्या आपको लगता है इसका खामियाजा उठाना पड़ेगा?
मेरी आपत्ति इस बात पर थी कि जेडीयू के प्रवक्ता मेरे नेता का नाम लेके उन शब्दों का प्रयोग कर रहे थे जो मेरे नेता ने
मैंने नाम नहीं लिया, मैंने कहा जिनको लाज नहीं आती वो निर्लज्ज
ठीक है, ठीक है
बोले ही नहीं,
है।
सर, सर, सर आपके बीच में
जो मेरे
बिल्कुल नहीं, वो बीच बीच में
मैंने सर
नेता ने बोले ही नहीं।
क्यों टोके?
मैं आगे नहीं बोलेंगे।
ये इस तरह का कि गलत व्यवहार, इस तरह का झूठ, इस तरह का पाखंड, इस तरह का दोगलापन एक राष्ट्रीय चैनल पर नहीं चलना चाहिए था।
अरे उन्होंने बोला कि इससे ज्यादा महत्वपूर्ण मसला है, मतलब महिला, महिला के ऊपर अत्याचार कोई मसला ही नहीं है।
मैं मौका
और हमारे श्रीवास्तव जी ने भी ये क्लियर किया, इंडिया गठबंधन को बढ़त मिलेगी, देश ये देखेगा कि भारतीय नहीं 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 भारतीय जनता पार्टी का, अरे अमीश जी बोलना था तो भारतीय जनता पार्टी के दोगलेपन को पूरा देश देखेगा
मतलब स्वाति वाली मालीवाल वाले मुद्दे से बढ़त मिलेगी, स्वाति मालीवाल वाले मुद्दे से बढ़त मिलेगी। बोलिए बोलिए बोलिए।
ये
कि
ठीक है, ठीक है,
शब्द अच्छा था इनका, वाह।
ये बेटियों में भी भेदभाव करते हैं, एक बेटी के उत्पीड़न पर चुप रहेंगे, दूसरी बेटी के उत्पीड़न पर चिल्लाएंगे,
देखिए अमीश जी, अमीश जी मुझे बोलने दीजिए।
जी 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 जी।
इसलिए बढ़त मिलेगी।
अमी अमीश जी, अमीश जी, जो शख्स कह सकता है कि इस, इस मामले से और बड़े मामले हैं, जो शख्स अखिलेश यादव का मैं नाम लूंगी, जो बाकायदा कह चुका है और उसकी पार्टी मानती है, लड़के हैं गलतियां तो करेंगे, जो बलात्कारियों के बारे में ऐसा सोचती है, जिस पार्टी के आजम खान ने जयप्रदा जी के बारे में क्या क्या बेहुदा बातें नहीं कही है, उससे और क्या आप उम्मीद कर सकते हैं?
शाजिया, शाजिया जी चालीस सेकंड आपके हैं, कोई नहीं बोलेगा।
तो मैं बिल्कुल अखिलेश यादव का नाम लेके कहूंगी, ये पोस्टर बॉयज है इंडिया अलायंस के, kejriwal जी और अखिलेश यादव, और जो उनकी महिला विरोधी मानसिकता है वो सामने दिख रही है। वो लड़की, वो औरत कह रही है उसके पेट में घूसे मारे हैं, वो चल नहीं पा रही है, और उसके बजाय उसकी रक्षा करने के ये बात को घुमा
अमीश जी मैं भी,
वीडियो, एक वीडियो है,
फिरा रहे हैं।
अमीश जी दस सेकंड मुझे भी दीजिए।
मैं वीडियो मैं वीडियो प्ले आउट कर रहा हूं। एक वीडियो आया अरविंद kejriwal के घर के अंदर का, उनकी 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 हवेली के अंदर का, अरविंद kejriwal की हवेली मतलब उनके घर, उनका जो बंगला है उसके अंदर का एक वीडियो आया है।
अमीश जी मेरे नेता का नाम लेके बोला गया तो मुझे दस।
सुरक्षा कर्मियों के साथ बहस हो रही है स्वाति मालीवाल की। स्वाति मालीवाल कह रही है कि जब तक विभव नहीं को मैं नहीं सबक सिखाऊंगी, मैं नहीं जाऊंगी, मैं 112 पे कॉल कर रही हूं।
ये तस्वीरें हमारे पास हैं इस समय और ये exclusive तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। अब क्या बचता है? और स्वाति मालीवाल ने कहा कि मेरा चरित्र हनन करा जाएगा, अब बहुत कुछ होगा इसके बाद, लेकिन मैं इस लड़ाई के लिए तैयार हूं। कितना गिरेगा वो व्यक्ति, यह भी ट्वीट करके कहा स्वाति मालीवाल ने। क्या आपको लगता है राजकुमार भाटी, आप अपने नेता के लिए परेशान हैं, उनके लिए एक शब्द बोला गया, आपको बुरा लग गया, चलिए आपकी बात मान ली। उस महिला के साथ जो हुआ है, उस महिला के साथ जो हो रहा है, उसके लिए बुरा नहीं लग रहा? आपके नेता के लिए एक शब्द कहा क्या आपको बुरा लग गया? उस महिला को पेट में लाते पड़ी, उस महिला की छाती पे लाते मारी गई, उस महिला को गिराया गया, उस महिला की शर्ट के बटन फाड़े गए, कोई तकलीफ नहीं है, बुरा नहीं लग रहा।
मैंने मैंने शुरुआत इसी
जब मैं बोल रहा हूं मेरी छाती फट रही है बोलते हुए।
मैंने शुरुआत इसी वक्त
इनके नेता को बुरा नहीं लगा है, इनके नेता उस आपराधिक मुख्यमंत्री के साथ बगल में बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे।
Sir sir
Sanjay Singh को पता था कि अपराध हुआ है, kejriwal को पता था अपराध हुआ है, और तीन अपराधी बैठकर एक महिला के
sir,
ये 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 लूज स्टेटमेंट्स हैं, ये लूज स्टेटमेंट्स हैं।
चरित्र को बचाता नहीं है, कहता है कि नहीं इससे
संजय सिंह और
इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर्स को सुन लीजिए, इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर को चीखा चीखी से कुछ नहीं होता।
महत्वपूर्ण मुद्दे हैं, देश में महिला सुरक्षा से बड़ा कोई महत्वपूर्ण। रुक जाइए, रुके, संविधान लेके घूम रहे, अरे संविधान की आत्मा मार दी दिल्ली
ये चीखने से राजनीति नहीं होती, चीखने से प्रवक्ता नहीं
अमीश जी,
के मुख्यमंत्री के आवास में, और वो
बनता। नहीं, मुझे बोलने दीजिए आप एक मिनट। नहीं नहीं,
okay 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 okay,
मुख्यमंत्री संविधान का
चीखने से
Rajkumar Bhati का राइट है
झुंझुना बजा रहा है।
ठीक
उनकी, क्योंकि उनकी पार्टी के नेता के लिए बोला गया है।
मैंने शुरुआत इस वाक्य से की थी कि स्वाति मालीवाल,
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, आप सर सर सर
घड़ियाली आंसू बहा रहे हैं आप।
मैंने शुरुआत इस शब्द से की थी कि एक एक शब्द पर विश्वास किया जाए।
मेरा निवेदन मानिए प्लीज।
स्वाति मालीवाल जो कह रही है वो सच कह रही होंगी, उनके लिए सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए, इस पर हमें कोई आपत्ति नहीं है। हमें आपत्ति इनके राजनीतिकरण पर है। इस देश में केवल एक राजनीतिक पार्टी है, केवल एक
और आपने राजनीतिक आपने राजनीतिक फायदे के लिए आपने kejriwal को
मैम
राजनीतिक
बुलाया।
मैम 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 ma'am
party है कि अब ये ये कौन सा
नहीं नहीं, वो आप क्या कर रहे थे? वो प्रेस कॉन्फ्रेंस राजनीति नहीं
ma'am
तरीका
थी तो और क्या था?
मेरा मेरी
है, ये कौन सा
वो प्रेस
रिक्वेस्ट को मानिए
तरीका है?
कॉन्फ्रेंस राजनीति नहीं थी और क्या था? क्यों arvind kejriwal मौजूद थे? ये जानते हुए, ये जानते हुए कि संजय सिंह ने माना है कि बदसलूकी हुई है, विभव आया है, arvind kejriwal साथ बैठा है अखिलेश यादव के, अखिलेश सवाल पूछे जा रहे हैं, सवाल पूछे जा रहे हैं, अखिलेश यादव बचाव कर रहे हैं, माइक छीन
नहीं नहीं, यहां राजनीतिकरण की बात मत करिए आप आप राजनीतिकरण की बात मत करिए। आपने बृजभूषण शरण सिंह के बेटे को टिकट दिया है, आप क्या राजनीतिकरण की बात करेंगी? बृजभूषण शरण सिंह के लड़के को लोकसभा का
अमीश जी,
रहे हैं, बचा रहे हैं
टिकट दिया है।
एक सेकेंड, आप लोग सब बोलेंगे कैसे काम चलेगा?
kejriwal को, झूठ बोल रहे हैं।
मैं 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 मैं
राजनीति की अखिलेश
नहीं मेरी बात
मैं मैं मैं
यादव ने।
पूरी नहीं हुई थी,
मैं पूरा मैं पूरा आप लोगों का अधिकार दे रहा हूं बोलने का, लेकिन लेकिन आपको मैं 20 सेकंड दूंगा, लेकिन राजकुमार भाटी जी आप अपनी 20 सेकंड में बात कंप्लीट कर लीजिए
मुझे दस सेकंड दीजिए आप।
मैं अठारह सेकंड में कर दूंगा।
प्लीज। जी सर।
इस देश में केवल एक पार्टी है जो बलात्कारियों के लिए तिरंगे झंडे लेकर जुलूस निकालती है, उसका नाम है बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी। इस देश में एक पार्टी है जो बलात्कारियों को रिहा करती है जेल से, उन्हें माला पहनाती है, उनके पैर छूती है, उसका
माला पहनाती है।
अपनी बात नहीं करेंगे।
नाम है भारतीय जनता पार्टी। इस देश में एक पार्टी है जिसके IT cell के लड़के बीएचयू में गैंगरेप में नाम आ जाता है उनका, फिर भी उन्हें दो महीने तक बचाती रहती है, उसका नाम है भारतीय जनता पार्टी। इन्हें नैतिकता का भाषण देने का कोई अधिकार है इन्हें?
हर एक बात में झूठ है, हर एक बात में झूठ है।
इनके पास नैतिकता बची हुई है?
मुझे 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 इसका जवाब देने देने दीजिए।
अरे मैं मैं आप आप सबको अधिकार है अपनी बात को रखने का, लेकिन मेरे साथ कई सारे यहां पर आ, मेरे युवा मित्र बैठे हैं जो सवाल करना चाहते हैं, अपनी बात को रखना चाहते हैं। इस विषय पे कौन कौन अपनी बात को रखना चाहता है? पहले मैम मैं आपसे शुरू करता हूँ, क्या बोलना चाहती हैं आप? हटिए हटिए सर, बोलिए
सर, एसपीजी के नेता ने जब ये बात कही थी कि स्वाति मालीवाल जी का मुद्दा है जो इतना बड़ा नहीं है, और आप ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि स्वाति मालीवाल ने जो बात कही होगी क्या उनके शब्द सही होंगे? आप होंगे पे क्यों जा रहे हैं? किसी के साथ ऐसा हुआ, आपको थोड़ा भी मतलब ऐसा फील होना चाहिए कि कोई किसी लड़की के साथ हुआ। आप इसको पॉलिटिक्स से कनेक्ट कर रहे हैं। इन्हीं की जगह कोई आम लड़की होती और कोई और होता तो आप मतलब फीमेल की सेफ्टी के लिए कुछ नहीं करते।
जी।
वोट मांगने के लिए आप लोग इतना करते हैं, लेकिन किसी पार्टी को जब वो जीत जाएगी तो फीमेल की सेफ्टी के लिए आप लोग कुछ नहीं करेंगे।
इनके लिए ताली बजा दीजिए, बहुत अच्छा सवाल।
कि सर एक तरफ जो वर्तमान सरकार है वो नारी शक्ति वंदन अधिनियम के माध्यम से महिलाओं को इतने बड़े पद पर सम्मान दे रही है और दूसरी तरफ मुख्यमंत्री आवास में जो कि एक सामान्य जगह नहीं होती है, राज्यसभा सांसद के साथ अपमान किया जा रहा है। तो हम कैसे मान लें कि एक सामान्य जगह पर, एक तरफ मुख्यमंत्री आवास एक सामान्य जगह पर आपकी सरकार आने के बाद कैसे सुरक्षित सामान्य महिलाएं रहेंगी?
सामान्य महिलाएं कैसे सुरक्षित रहेंगी?
भाई ने पूछा महिला सम्मान कौन सी पार्टी ज्यादा करती है।
अच्छा मंच पे चले जाइए।
उत्तर प्रदेश में हम बासठ सीट पर चुनाव लड़ रहे हैं इस वर्तमान चुनाव में लोकसभा में हमने ग्यारह महिलाओं को टिकट दिए हैं। इनकी पार्टी पिछहत्तर सीट पर चुनाव लड़ रही है, पिछहत्तर सीट पर छह महिलाओं
और महिला आरक्षण के खिलाफ लगातार रहे इसकी पार्टी, समाजवादी party
Sir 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 sir
को दिए हैं।
महिला आरक्षण के खिलाफ रही है
sir तीस सेकेंड,
ये ये दोनों भाई बहन आपकी डिबेट होने नहीं देंगे।
और कह रही है कि नहीं हम महिला महिला को टिकट दे रहे।
ये आज कुछ तय करके आए हैं, कहीं सुपारी लेके आए हैं, ये चिल्लाएंगे।
एक महिला मैटर करती है, डिम्पल यादव, डिम्पल यादव मैटर करती
ठीक है, अगर चिल्लाने से काम चलता तो आप चिल्लाओ।
नहीं नहीं, आप बोलिए बोलिए बोलिए,
है, कोई आम महिला नहीं
ठीक है,
आप बोलिए।
करती है मैटर।
okay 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 okay. Shazia Ilmi और विवेक जी भी इंतजार कर रहे हैं।
मैं इनसे पूछना चाहती हूँ किस तरह का नजीर
क्या बीजेपी भी पॉलिटिक्स कर रही है?
ये किसने कह दिया बोलना नहीं चाहिए?
क्या बीजेपी ने कहा, आप बताइए, क्या बीजेपी ने कहा स्वाति मालीवाल को कि वो सीएम आवास में जाएं? क्या बीजेपी ने कहा कि arvind kejriwal इस तरह का आदेश दें? क्या बीजेपी ने कहा कि विभव कुमार नहीं, क्या बीजेपी ने कहा कि arvind kejriwal आदेश दें?
पर कांग्रेस कह रही है।
क्या बीजेपी ने कहा कि विभव जो है हाथापाई करें? क्या बीजेपी ने कहा स्वाति मालीवाल से कि कि पीसीआर में दो फोन कॉल करो? क्या बीजेपी ने कहा स्वाति मालीवाल से कि इसको जाकर बाद में रिपोर्ट लिखवाओ?
जी जी जी
क्या बीजेपी ने कहा स्वाति मालीवाल को कि दुनिया को बताओ कि किस तरह से तुम्हें घूसे मारे गए हैं, किस तरह से तुम्हें मारा पीटा गया है?
जी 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 ठीक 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 है, ओके ओके। विवेक जी, विवेक जी,
बीजेपी पॉलिटिक्स कर रही है, जो हुआ अनफॉर्चुनेट था। हमने यहाँ पे वीडियो को देखा, वीडियो में स्वाति मालीवाल की भाषा को भी सुना, सुना ना हमने, उन अपशब्दों को भी सुना।
अरे किसी महिला को पेट में लात मारोगे वो क्या करेगी, वो क्या
नहीं नहीं सुन, बहुत अच्छी बात है, सुनते
देखिए,
ये देखिए कैसे
कहेगी?
देखिए जरा
कैसे
जब तक जब
देखिए
स्वाति मालीवाल के
ये क्या कह रहे हैं आप?
तक हाँ सुन लीजिए, अरे
गुंडे को बचा रही
एक सेकंड,
अमीश
बोलने
है कि उनकी
एक
देखिए, my
दीजिए भाई, बोलने दीजिए,
भाषा सुनी।
God,
नहीं नहीं नहीं, ये नहीं
एक सेकंड,
सुनिए,
बोलने दीजिए,
चलेगा
सोचिए, नहीं नहीं अमीश,
बोलने दीजिए,
एक शाजिया,
ना।
एक सोचिए,
ये गलत है, देखो
एक दस दस सेकंड, दस सेकंड,
आपने सुना, कह
ये गलत,
सुन लिया क्या कह रहे
एक सेकंड, एक
रहे महिला के अपशब्द,
स्वाति मालीवाल के शब्दों
सेकंड, सत्य सत्य जी,
यानी कि
को सुना।
सत्य जी, एक
मुझे बोलने दीजिए।
देखिए किस तरह से
महिला पैनल पे उनको बोलने दीजिए, दस सेकंड।
स्वाति मालीवाल के कुछ अपशब्द जो सुनाई भी नहीं दिए, क्योंकि वो, मुझे मालूम भी वो अपशब्द क्या है, उसको लेकर मुझे मालूम,
नहीं नहीं, शब्द आपको सब पता है, आपको कहिए तो मैं बता दूं क्या शब्द
देखिए कैसे
नहीं नहीं
हैं।
कैसे कैसे बचा रहे
मैं बताऊं,
मुझे मालूम है। तो
गुंडे को, वो बचा
मैं बताऊं,
सुनिए, तो अगर
रहे गुंडे को।
पॉलिटिक्स ऑफ कन्वीनियंस, वो सोफे पे बैठी हैं, पुलिस ने सीसीटीवी सीसीटीवी
वो अगर वो अपशब्द का इस्तेमाल मरने पीटने के बाद, चुप रहिए, चुप, मुझे बोलने
ए
कवरेज दिखाई है, सीसीटीवी कवरेज किसी ने देखा नहीं है, अभी तक कुछ प्रूव नहीं हुआ है।
दीजिए, मुझे बोलने दीजिए। विवेक जी सोचिए, अब यानी कि कह रहे हैं
ये चैंपियन
आप देखिए,
swati maliwal झूठ बोल रही है, ये
बन के पहरे आ गए और
देखिए विवेक
कह रहे हैं स्वाति मालीवाल झूठ बोल रही है, ये कह रहे हैं स्वाति मालीवाल झूठ बोल रही है।
arvind kejriwal पे उंगली उठा रहे हैं। पॉलिटिक्स, मणिपुर नहीं जाएंगे, बृजभूषण शरण सिंह के बेटे को
क्या आपको लगता है स्वाति मालीवाल झूठ बोल रही है?
एक एक
टिकट देंगे।
क्या आपको लगता है?
सेकंड, एक दस सेकंड, दस सेकंड,
नहीं अमीश जी, इन सबसे पूछिए, क्या आपको लगता है स्वाति मालीवाल झूठ बोल रही है? क्या आपको
हाथ खड़ा करिए। आप क्यों लग रहा है स्वाति मालीवाल झूठ बोल रही है? अगर तो एक व्यक्ति हाथ नहीं खड़ा करा, स्वाति मालीवाल सच बोल रही है, कितने लोग हाथ खड़ा करेंगे?
हाथ खड़ा कर दीजिए।
भैया जब तक जब तक जब तक
ये देखिए, ऐसे लोग हैं उस महिला के खिलाफ बोल रहे हैं जिस महिला के साथ दुर्व्यवहार हुआ है,
मैं कानून के फेवर में बोल रहा हूं,
एक दस सेकंड, दस सेकंड,
विक्टिम शेमिंग कर रहे हैं। शर्म आनी चाहिए।
ये पॉलिटिक्स कर रही है, ये पॉलिटिक्स कर रही है, आप पॉलिटिक्स कर रही हैं।
आप पूरी तरह से निर्लज हैं, आप पूरी तरह से बेशर्म हैं, शर्म बेहाई है ये।
एक एक सेकंड,
देखिए, ये अब शब्दों का प्रयोग जो करना है करें।
बार बार मैं करूंगी। आपने महिला के बारे में क्या कहा?
और आपकी पार्टी, आपकी
अब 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 उनको अब उनको बोले तीस सेकंड,
नहीं नहीं, मैं नहीं सुनूंगी।
पार्टी सुन लीजिए, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ मैंने कभी अपशब्द नहीं यूज करे।
तीस सेकंड, तीस सेकंड,
जब इसी स्वाति मालीवाल को पीटा था जंतर मंतर पे
मैं इस पर जवाब देना
कोई नहीं पीटा
और उसी
चाहता हूं।
था, किसी ने नहीं पीटा था, वो भी झूठ बोल रहे हैं आप।
बृजभूषण शरण सिंह के बेटे को टिकट दिया है,
प्लीज प्लीज।
पर जी, जब वो भाजपा के खिलाफ बोलेंगी, जब वो भाजपा के खिलाफ बोलेंगी,
बेशर्मी है कि नहीं है पूछिए। वो बृजभूषण शरण सिंह उसके बेटे को टिकट दिया है, बेशर्मी है कि नहीं है? और यहां अभी कुछ प्रूव नहीं हुआ है, प्रूव होने दीजिए पहले,
नहीं नहीं, प्रूफ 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 नहीं हुआ है,
अरे वाह,
प्रूव होने दीजिए पहले,
प्रूफ नहीं हुआ है, लेकिन
ओह,
अरे उसका
प्रूव होने दीजिए पहले,
लेकिन लेकिन एक सेकंड, एक सेकंड, प्रूफ
उसका बयान है,
अभी प्रूव नहीं हुआ है,
आपने बोला, आपने बोला प्रूफ नहीं हुआ है, आपकी बात सही है, कुछ प्रूफ नहीं हुआ है, लेकिन ये भी प्रूफ, ये भी प्रूफ नहीं हुआ है कि वो अगर एक महिला को पेट पे लात मारी जाए, उसकी छाती पे लात मारी जाए,
ये वाला प्रूव हो गया है क्या?
प्रूव हो चुका है।
उसके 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 नहीं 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 सर, सुनना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा सर, सर सर, मैं हाथ जोड़ से निवेदन कर, हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं, आप सबसे सुनना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा सर, सुनना पड़ेगा।
क्या वो प्रूव हो चुका है? नहीं नहीं, क्या वो प्रूव हुआ है? क्या मेडिकल रिपोर्ट में आया है?
हाथ, और ये ये भी नहीं कहा जा सकता कि जिस महिला के की शर्ट के बटन तोड़ दिए जाएं, जिसकी चेस्ट पे लात मारी जाए, पेट पे लात मारी जाए, उसके बॉडी के निचले हिस्से पे लात मारी जाए, वो लड़की क्या, वो महिला क्या कहेगी? अगर वो बोलेगी, वो गाली नहीं निकालेगी तो क्या करेगी वहां पर? उसको गाली के नाम पर आप जज कर रहे हैं। आपको मैं मैं माफी के साथ ये बात बोल रहा हूं, आप में से किसी को एक पड़ जाए ना तो खटाक से गाली निकलेगी। सात थप्पड़ मारे उसको लड़की को जो वो कह रही है एफआईआर में। देखिए इंडिया, क्योंकि ये देखिए आप मालीवाल और बवाल का मामला चल रहा है, लेकिन एक और बयान है जो अखिलेश जी का बड़ा वायरल हो रहा है, और वो जो बयान है वो बहुत इंटरेस्टिंग है, वो पॉलिटिकल बयान है, और उस बयान के अंदर अखिलेश जी की ने एक चिंता जाहिर करी है। सुनते हैं समाजवादी पार्टी के सुप्रीमो पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश जी ने क्या कहा है।
पहले जो गोली मिलती थी पैरासीटामोल बुखार की गोली, कितने एमजी की थी?
500 mg की थी, उसमें बुखार ठीक होता था। बताओ बीजेपी ने घोटाला किया नहीं किया? 500 mg में बुखार उतरता था, आज 650 में नहीं उतर रहा।
सर, अब मतलब बुखार की गोली में भी बीजेपी घोटाला कर रही है, मतलब मतलब बीजेपी को हर चीज के साथ अगर आप लोगों ने जोड़ना है, बीजेपी बुखार की गोली में भी घोटाला कर रही है। पहले 500 एमजी में बुखार उतर जाता था, अब 650 एमजी में नहीं उतर पा रहा। मतलब मैं समझने की कोशिश नहीं कर रहा कि ये इस बयान का तात्पर्य क्या है, प्लीज समझाइए।
कई बार जो बहुत गंभीर बातें होती हैं वो देर से समझ में आती हैं।
जी।
जब हमारे नेता ये कह रहे थे, वैक्सीनेशन हो रहा था कि इस वैक्सीन का ट्रायल पूरा नहीं हुआ और मैं तो ये नहीं लगवाऊंगा, तो बहुत मजाक उड़ाया गया उनका, और आपने भी अपने शो में उड़ाया, सबने उड़ाया। लेकिन आज हमारे नेता सही सिद्ध हो रहे हैं।
मैं बिल्कुल मजाक नहीं उड़ा रहा, मैं तो तात्पर्य पूछ रहा हूं भाई।
वैक्सीनेशन के बाद जो दिक्कतें हुई वो इसलिए हुई कि उसका तीसरा ट्रायल पूरा नहीं हुआ था और वो इलेक्ट्रल बॉन्ड लेने के चक्कर में इन्होंने जल्दी में वो वैक्सीन लगवा दी। जहां तक बुखार की बात है, बुखार में दवाई दी जाती है पैरासीटामोल। ये किसी भी डॉक्टर से पूछ लो, पहले पहले पैरासीटामोल 500 mg में आती थी, अब 650 mg में आ रही है डोलो के नाम से।
का बुखार ना उतरे तो वो भी मोदी जिम्मेदार है, उसके लिए भी नरेंद्र मोदी जिम्मेदार है।
लेकिन इन्होंने किया क्या है? नहीं, मोदी क्यों जिम्मेदार है? मैं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं क्यों जिम्मेदार है।
हाँ,
मोदी जी ने हमारी खाद की बोरी से 10 किलो खाद निकाल लिया। जैसे पार्ले जी करता नहीं, पहले 10 बिस्कुट आते थे, फिर 8 करे, फिर 7 करे, फिर 6 करे, अब 5 बिस्कुट का पैकेट आता है इतना।
लग रहा है आपके मुंह से निवाल निवाला तक निकाल लिया मोदी जी ने।
मतलब मैं एक सेकंड, अब आपने अपनी बात को रखा।
खाद की बोरी से, बहुत गंभीर विषय है अमीश जी,
सर सर सर,
कुछ ज्यादा हो गया भाई
हो
हाँ लकड़ियां,
साहब, अपना मजाक ना बनाइए, अपना अपना मजाक ना कराइए, आपकी भी इज्जत है दांव पे।
सकता है इन बच्चों को पता ना हो। खाद की बोरी का रेट ना बढ़ा के 5 किलो यूरिया निकाल लिया, फिर 5 किलो और निकाल लिया, अब 40 किलो की बोरी आती है, पहले 50 किलो की आती थी।
एक सेकेंड, अब आपने, अच्छा मेरा मेरा निवेदन, मेरा मेरा निवेदन है कि पार्ले जी के बिस्किट में बिस्किट कम हो जाए तो मोदी जी जिम्मेदार हैं।
ये मोदी जी ऐसे खेल खेलते रहते हैं अपने पूंजीपति मित्रों को लाभ पहुंचाने के लिए, ऐसे खेल खेलते रहते हैं।
बुखार अगर 500 mg से पहले उतरता था, अब 650 mg से उतर रहा है तो नरेंद्र मोदी जिम्मेदार हैं।
और क्या घसीटा जिम्मेदार होगा देश का प्रधानमंत्री जिम्मेदार होगा?
एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक, एक सेकेंड, इस समय पारा 45 डिग्री पहुंच रहा है, उसके लिए भी नरेंद्र मोदी जिम्मेदार हैं।
हम घसीटा को
सत्यप्रकाश मिश्रा, आप लोग समझ क्यों नहीं रहे हैं?
मैं मानता हूं नरेंद्र मोदी जी बेहद जिम...
ये जो सांस चल रही है, ये जो सांस रुक रही है, ये जो सांस उखड़ रही है, हर चीज के लिए नरेंद्र मोदी जिम्मेदार है।
मैं मैं मानता हूं, मैं मान नहीं नहीं मैं मानता हूं कि नरेंद्र मोदी जी बेहद जिम्मेदार प्रधानमंत्री रहे हैं पिछले दस सालों से।
कहां कहां से बचिएगा? अब पैरासिटामोल पे लेके आइए जवाब।
370 खत्म करके कश्मीर में शांति आई, मोदी जी जिम्मेदार है। क्या दिक्कत है इसमें? कोरोना पर हमला किया, उसको कंट्रोल किया, भारत को इकोनॉमी में पांचवें स्थान पे ले गए, मोदी जी बिल्कुल बहुत जिम्मेदार है। क्या दिक्कत है इसमें? तैंतीस प्रतिशत महिलाओं को ताकत दी, कहा कि तुम संसद पहुंचना, विधानसभा पहुंचना, मोदी जी जिम्मेदार है। क्या दिक्कत है इसमें? आप एक बात समझिए, उन्होंने कोरोना जी
अच्छा, पर पर एक बार, एक आपने इतनी जिम्मेदारी बता दी, एक सेकंड, लेकिन ये बताइए, ये पैरासिटामोल वाला मामला, ये क्या घोटाला है पैरासिटामोल का?
एक्चुअली मुलायम सिंह,
ये क्यों नहीं 500 एमजी पे बुखार उतर रहा भाई?
मैं बिल्कुल मानता हूं इस बात का सबूत है कि मुलायम सिंह जी के बहुत बेहतर सुपुत्र हैं, उनका सबूत दे रहे हैं। मुलायम सिंह जी भी ऐसी इसी बयान दिया करते थे, उनको समझ नहीं आता, वैक्सीन बता दिया भाजपा का वैक्सीन है। इंजीनियरिंग का स्टूडेंट इस तरह का बात कर रहा है तो क्या बोलूं मैं, उनको हंसी आती है अखिलेश यादव जी पे। बड़े वो मुख्यमंत्री रहे हैं।
ठीक है, विवेक जी के पास पैरासिटामोल का फॉर्मूला लग रहा है।
देखिए देखिए, नहीं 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 सुन लीजिए, देखिए नहीं नहीं पिंकू, देखिए देखिए मैं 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 भाटी साहब की बात से इत्तेफाक जरूर रखता हूं और आज इस पर डिबेट चल रही है।
है विवेक भाई, पैरासिटामोल का फॉर्मूला है क्या? एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड। अच्छा, आपका बुखार, आपका बुखार रिसेंटली बुखार कब हुआ था?
नहीं नहीं नहीं, कोविशील्ड की वजह से नहीं नहीं सुनिए जी, बोलिए।
नहीं नहीं, देखिए एक सवाल पूछ लेते हैं आपको विवेक भाई, देखिए कुछ बातें करनी भी चाहिए आपको।
नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
आपका आपको रिसेंटली बुखार हुआ था तो 500 एमजी पे उतरा था, 650 एमजी की गोली से उतरा था? एक सेकेंड
भाई, हमारी वाइफ जो हमें खिला देती है, हमारी बीबी जो खिला देती है, अपने आप बुखार उतर जाता है, चाहे वो पाँच सौ का हो चाहे छह सौ पचास का हो।
है, चलिए अब इस पे इसके आगे मैं कुछ नहीं बोलूंगा,
हाँ।
सुनिए अमीश जी, मैं बोलना चाहती हूँ।
लेकिन लेकिन देखिए देखिए मैं एक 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 लाइन में कहना चाहता हूं, एक लाइन में कहना चाहता हूं, ये बुखार 500 एमजी पे उतरे, 650 एमजी पे उतरे, अरे गोली वाले को पकड़िए, नरेंद्र मोदी जी को अगर पैरासिटामोल के मामले भी पकड़ेंगे तो और बेहतर मामले जिन पे पकड़ सकते हैं।
अमीश जी, अमीश जी दस सेकंड, नहीं नहीं अमीश जी दस सेकंड, सबसे कम मैंने बोला है।
ओके ओके ओके,
अखिलेश यादव की बात में सच है। दरअसल जब से मोदी जी आए हैं उनका जो सरदर्द होता है उसकी तीव्रता इतनी बढ़ गई है कि 650 की गोली से भी उनका सरदर्द नहीं जाता है।
पॉइंट
ये मोदी जी की ताकत है।
ऐसा है क्या? फिर तो फिर तो 2024 के 4 जून के बाद कहीं साढ़े छह सौ प्लस साढ़े छह सौ यानी 1300 एमजी की गोली ना खानी पड़ जाए।
भाई
पड़ेगी, जरूर पड़ेंगे।
चक्कर में कई बार कई सीट से वो प्रत्याशी बदल चुके हैं, उनका बुखार बहुत ज्यादा पारा चढ़ा, उनको समझ में नहीं आ रहा कौन लड़ेगा कौन जीतेगा। अखिलेश यादव जी पर इस
देखो,
आ,
चुनाव में हंसी ही आती है।
किसी भी विषय कुछ भी हो, मेरे भाई और बहन दोनों का टारगेट हमारे नेता हैं। लेकिन मैं एक बात याद दिला दूं, जो शब्द इन्होंने आज मेरे नेता के लिए प्रयोग किए, मुझे बहुत दुख हुआ।
नहीं नहीं, आपने नेता
वैसे वही शब्द तीन महीने पहले इनकी पार्टी, साजिया जी की पार्टी, उनके नेता के लिए, नीतीश कुमार के लिए यूज कर रही थी, जब उन्होंने विधानसभा में ज्ञान दिया था,
नहीं, मैंने एक संदर्भ में किया है, महिला
अब तो दोस्ती हो गई है।
विधानसभा में ज्ञान दिया था बच्चा परिवार नियोजन कैसे हो सकता है।
हिंसा के संदर्भ में किया है मैंने।
अरे आपने तो आपने तो कांग्रेस के लिए क्या क्या बोला है, आपने कांग्रेस के लिए क्या क्या बोला है भाई साहब,
बीजेपी ने इतनी गालियां दी कि निर्लज्ज आदमी है और ये बेशरम है।
नहीं, चाहे प्राइम
ये शायद
आपने तो
मिनिस्टर हो।
नहीं
शब्दकोश वहीं से
सर आप
नहीं, अगर महिला
सीखा इन्होंने।
ये बात बोल रहे हैं, बगल में विवेक जी खड़े हैं, इन्होंने राहुल गांधी को क्या नहीं बोला लेफ्ट, अभी इंडिया अलायंस में यही है।
आपको एक बात बताता हूं अमित जी, अमित जी, अमित जी, हमारे नेता ने एक बार बिहार में कोई घटना घट गई थी, सामने आकर कहा मेरा शर्म सर से झुका है, मैं माफी मांगता हूं।
अखिलेश अखिलेश
वो मुख्यमंत्री है जो महिला के प्रति जो हिंसा हुई खड़ा रहा, और ये एक मुख्यमंत्री है।
ये जो पलटू चाचा है, इन्हीं की बात कर रहे हो, ये जो पलटू चाचा है।
मैं दोबारा कहूंगा, स्वाति मालीवाल पर जो बयान है अखिलेश यादव का, वो निर्लज्जता से भरा बयान है। तो निर्लज्जता से भरे बयान को क्या बोला जाए? आपको दुख होता रहे, आपको स्वाति मालीवाल पे वैसा दुख नहीं हो रहा है।
ओके ओके, लेकिन लेकिन पॉइंट
मेरा आपसे सवाल है, आपने अभी जो ये घटना हुई है maliwal जी के साथ, ये काफ़ी शर्मनाक घटना है, ये मैं मानता हूँ। आपने अभी कहा कि हमारी बहनों के साथ अगर कुछ भी ऐसा होगा तो मैं अपनी जान दे दूंगा। हाथरस कांड हुआ उत्तर प्रदेश के अंदर, मणिपुर कांड हुआ, हमारी बहनें जंतर मंतर पर दो तीन महीने बैठी रही, तब आपने ये क्यों नहीं बोला कि मैं जान दे दूंगा?
मैं बता रहा हूं,
ठीक है, आपका पॉइंट है। ओके सत्यप्रकाश, then और सवाल किसके हैं?
जब हाथरस का कांड हुआ था, रुक जाइए, मुझे जवाब दे, मुझे जवाब देने दीजिए, मुझे जब, है जवाब मेरे पास, बिल्कुल है,
गाली गलौज कर सकते हो, जवाब
अरे पर दोगे ना,
बिल्कुल है,
तो है ही नहीं।
अधिकार तो है जवाब देने का।
हाँ गाली दोगे,
बिल्कुल है।
वो आ, आप आगे आइए, आगे आइए, जवाब दीजिए।
जब हाथरस का कांड हुआ था, मैं कोविड से अस्पताल में जूझ रहा था,
जी
ओहो ये अस्पताल में थे उस समय, अरे वहीं जान दे देते, नहीं वहीं जान दे देते,
रुक जाइए, होली फैमिली अस्पताल का डेटा चेक कर लीजिएगा।
ये गलत है सर,
और मैंने फेसबुक पर योगी सरकार पर सवाल नहीं उठाए, करारा हमला किया कि गलत हुआ है, वो गलत था जो हाथरस में हुआ है।
जान ही तो देनी थी, वहीं दे देते।
बृजभूषण के खिलाफ बोला, जो भी हुआ महिला पहलवानों के साथ वो गलत हुआ है।
बृजभूषण के खिलाफ बोले, वो बोले ये
महिला हिंसा पर इस देश में कहीं भी कुछ है वो गलत है, आप क्यों नहीं गलत बोलते?
नहीं पॉइंट है। देखिए मैं इस बात का साक्षी हूं कि बृजभूषण वाले मामले के ऊपर सत्यप्रकाश जी ने आवाज, अपनी बात को रखा, तो आवाज
उस समय भाई साहब अलग थे एनडीए से,
हम उसके
तो उठाई थी,
उस समय अलग थे।
साथ नहीं, हमेशा हम
ये
तो ये
बोलते हैं,
तो पलटी मार है,
क्या बात है, ये क्या
साथ भी रहेंगे, गलत हुआ तो
ये तो हर छह
बात है?
गलत बोलेंगे।
महीने में पलटी मारते रहते हैं, जिस दिशा चले जाएंगे उधर का बचाव करने लगते हैं।
अच्छा तो अभी, अच्छा मतलब अभी आप स्वाति मालीवाल वाले विषय का बचाव कर रहे हैं,
आपको पता ही नहीं फिर
हम साथ है साथ स्वाति मालीवाल के, एक बार भी हमने बचाव नहीं किया, हम
कि हम बहुत सारे मुद्दे पर असहमत होते हैं।
ठीक है, ओके।
उस मामले में बिल्कुल अलग नहीं है।
सवाल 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 और किसका, और किसका सवाल है?
ऐसी पार्टी समाजवादी पार्टी जिनके समय में गेस्ट हाउस कांड होता है, पूर्व मुख्यमंत्री के साथ होता है, तो क्या वो निंदनीय नहीं था?
अच्छा मायावती जी वाला, वो निंदनीय नहीं था। देखिए एक लगातार ऐसा नहीं है कि पहली बार इस तरह के इंसिडेंट हो रहे हैं। गेस्ट हाउस कांड मायावती जी के साथ जो हुआ था, तब शायद भारतीय जनता पार्टी के कुछ नेता ना होते तो Mayawati ji की जान नहीं बचती, ये मायावती जी ने कहा।
Guest guest
जयप्रदा का इंसिडेंट है, आजम खान ने उनके अंडरगारमेंट की बात करी, मुझे ये बोलते हुए दुख हो रहा है लेकिन करी। क्या आपको लगता नहीं है कि ऐसे विषय के ऊपर, इस ऐसे विषयों के ऊपर संवेदनशीलता से बयान देने चाहिए हर किसी को?
guest house house कांड जो था वो एक राजनीतिक घटना थी, सरकार गिराने बचाने की लड़ाई थी।
जो भी था, एक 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 मायावती जी के साथ वो क्या, क्या सही था वो हुआ था जो?
हाँ, और उसे और उसे और उसे भारतीय जनता पार्टी ने बड़ा चढ़ा के तूल दे के पेश किया था।
वो भी भारतीय जनता पार्टी की गलती है।
उस दूसरी
ओफो, यानी कि सांस भी बेचारे ले रहे हैं तो भारतीय जनता पार्टी की वजह से ले रहे हैं।
राजकुमार भाटी जी, मैं आपको बहुत सम्मान करता हूं, आप बहुत सीनियर नेता हैं। मायावती, बीजेपी ने नहीं बोला था, मायावती जी ने पब्लिकली बोला था कि अगर बीजेपी के नेता नहीं होते, और बीजेपी उनकी विरोधी थी, लेकिन उन्होंने फोन भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के ही किया था, अगर बीजेपी के नेता नहीं होते तो मैं आज जिंदा खड़ी नहीं होती।
आप पत्र
ये मायावती का ऑन रिकॉर्ड बयान है।
अमीश जी, आप पत्रकार हैं, आपको ये अच्छी तरह पता होगा कि भारतीय जनता पार्टी ही उस सरकार को गिराने का षड्यंत्र रच रही थी।
जी जी।
भारतीय जनता पार्टी के इशारे पर बहन जी अपने विधायकों को बंधक बना के गेस्ट हाउस में बैठी हुई थी। उनमें से आधे से ज्यादा विधायक समाजवादी पार्टी के साथ आना चाहते थे, लेकिन उन्होंने जबरन रोका हुआ था।
क्या बात कर रहे हैं आप?
उन विधायकों को ले, लेने के निकाल
और समाजवादी पार्टी के नेताओं ने मायावती के साथ बदसलूकी कर दी।
नहीं, अगर कहीं भी बदसलूकी किसी भी बहन बेटी के साथ हो वो निंदनीय है, गलत है वो।
नहीं करी थी कि नहीं करी थी? करी थी कि नहीं करी थी? हुआ था,
नहीं, वो तो आप बताओ हुआ था नहीं, लेकिन जो मैं पृष्ठभूमि बता रहा हूं, पृष्ठभूमि ये थी, एक चुनी हुई सरकार को गिराने का
हुआ था। मायावती जी ने कहा,
वो जस्टिफाई कर रहे हैं उस कांड को, अपना मुंह छिपा रहे हैं।
षड्यंत्र किया जा रहा था और विधायक नहीं चाहते थे सरकार गिरे।
आप एक बात बताइए,
मैं कह रहा हूं तब का दौर था, मैं मैं इसको,
ये निर्लजता नहीं तो और क्या है, ये
जस्टिफाई कर रहे हैं उसको।
क्योंकि मैं, मुझे नहीं लगता कई लोगों को वो कांड याद होगा आज की जनरेशन में।
निर्लजता नहीं तो और क्या है।
तब का दौर था, हम सोचते थे अब तब वो कांड हुआ तो अब नहीं होगा। अब मुख्यमंत्री के आवास में इस तरह का कांड हुआ है। सोचिए, उस समय मायावती पर बहुत सारे सवाल उठाए गए थे, लेकिन मायावती फाइनली बाहर निकली थी। उन्होंने कहा था कि अगर आज बीजेपी के नेता नहीं होते तो मैं जिंदा वापस नहीं आती। और आज स्वाति मालीवाल के साथ जो हो रहा है, सोचा गया था कि तब हुआ तो अब कैसे होगा, लेकिन साल 2024 में भी हो रहा है। तो यानी शाजिया इल्मी, तब तो आप पत्रकार रही होंगी, क्या आपको लगता नहीं है कि स्थिति तो वहीं की वही है?
देखिए, हम मैं पत्रकार रही, उसके बाद मैं आम आदमी पार्टी की फाउंडर मेंबर रही हूँ।
जी बिल्कुल रही है।
मैं आपको बताना चाहूँगी अमीश जी, जो आप देख रहे हैं, ये अंदर की जो गंदगी है, जो अंदर की जो गंदगी है वो सतह पर आ रही है, और जो पूरी फिल्थ है, जो उसमें गंदगी है वो सामने दिख रही है, ये सतह पे आ रही है।
पर नवीन जयहिंद ने बोला कि गंदगी का अड्डा है सीएम आवास।
इस पार्टी के अंदर मेरे साथ खुद इतनी बदसलूकी की है। दुर्गेश पाठक जो भी इनका एमएलए है, उसने गंदे गंदे शब्द पब्लिकली मेरे सामने कहे थे। जब मैं शिकायत करने गई थी मनी की मनी, तो वो मनीष सिसोदिया के साथ बैठा था दुर्गेश पाठक, और उसके साथ वो बंदा सतीश जागर उसके साथ बैठा था। जब मैं अरविंद के पास गई रोते हुए, हमने कहा अरविंद इन लोगों ने इतनी बदतमीजी की आर के पुरम में जहाँ मैं कैंपेन कर रही थी। अरविंद बोले मनीष से पूछो मैं क्या करूँ। तो इस तरह के लोग हैं। सोनी मिश्रा का मामला आपको याद है, जब शरद चौहान का मामला था, नरेला का एमएलए था, जब वो बेचारी सोनी रोती पीटती हुई गई कि मुझसे मेरे साथ बदतमीजी कर रहे हैं, मेरा उत्पीड़न हो रहा है, kejriwal ने क्या कहा था?
बिल्कुल।
हिसाब किताब कर दो, समझौता कर लो। आप देखिए किस तरह से इतने ढेर सारे मामले सामने आए हैं।
ये तो आज उस पार्टी में आप नहीं है तो जो मर्जी बोलिए आप।
और संदीप संदीप कुमार संदीप कुमार बिल्कुल बोलेंगे, हम हम बिल्कुल बोलेंगे, इस वजह से नहीं हम, इस वजह से हम नहीं है,
आज आप पार्टी में नहीं है, आपने छोड़ दिया। जब तक जब तक जब तक नहीं नहीं सुन
एक मिनट, उस
इस वजह
लीजिए, मेरे को बोलने
पार्टी,
से नहीं है।
दीजिए।
एक मिनट, एक मिनट, लाइए लाइए लाइए, सही पॉइंट है, जरा दीजिए।
आज जब पार्टी छोड़ दी तो जो मर्जी
उस पार्टी में है स्वाति मालीवाल, उस पार्टी की राज्यसभा सदस्य है,
संदीप कुमार,
पॉइंट पॉइंट पॉइंट
वो बोल रही है कि मुझे मारा गया। इस बेशर्म व्यक्ति को यकीन नहीं आता। थूक
जी जी।
गलत शब्दों का प्रयोग मत करिए।
थूक,
हाँ,
जब तक हम उस पार्टी में रहते हैं, हम एंजॉय करते हैं,
नहीं उस पार्टी में है, उसका
तब भी कहा है भाई, अपनी बात रखी है, तब भी रखी है आप
पोजीशन लेते हैं, है ना। वही विभव, वही स्वाति मालीवाल, वही नवीन जय हिंद जब दशकों तक काम कर रहे
जी।
अरे नवीन जैन तो क्या क्या कह रहा है?
थे इकट्ठे। सुनिए, नहीं कोई बात नहीं, आप छोड़ गए ना।
मतलब उस पर अपराध हो जाए, वाह, इनका कहना
जब साथ में थे, जब राज्यसभा की
देखिए
अपराध हो जाए, खामोश रह जाए,
पोजीशन मिली तब
सब जानते हैं,
वाह।
कोई बुरा नहीं था। आज अचानक रिलेशनशिप बिगड़ा
नहीं मुझे दीजिए,
ओहो,
तो चीफ मिनिस्टर भी खराब।
आप बोलिए बोलिए माइक है आपके पास।
सुनिए,
ये कह रहे कि
अफ्रीका
तो चीफ मिनिस्टर भी खराब,
देखो तुम रहो, हम
आप
पार्टी भी
तुम
लांछन लगा रहे आप
खराब।
पर हमला करेंगे और तुम आवाज भी मत उठाना, वो
आप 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 स्वाति मालीवाल पर लांछन लगा रहे हैं।
देखिए ये है इनकी स्वाति मालीवाल पर लांछन लगा रहे हैं अभी, क्योंकि
वो कह रहे हैं। राम राम
नहीं, मैं
अरविंद kejriwal
राम राम।
लांछन नहीं लगा रहा, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, सच को
को डिफेंड करना है, विभव को बिल्कुल विभव को डिफेंड कर रहे हैं,
नहीं, मेरा मेरा
सामने लाइए।
स्वाति मारता है।
मेरा मेरा निवेदन है, आरोप आरोप जब सिद्ध होंगे तो जरूर इसकी होगी, लेकिन प्राइमा फेसी में यह घटनाक्रम बहुत बहुत निंदनीय है।
नहीं, अभी कुछ भी नहीं हुआ है सिद्ध, अभी कोई आरोप सिद्ध नहीं हुआ है।
हे भगवान, हे भगवान,
आरोप जब सिद्ध होंगे तब पता लगेंगे।
बीजेपी का प्रोपोगंडा है, कोई आरोप सिद्ध नहीं हुआ है, सीसीटीवी नहीं देखा गया
ये बीजेपी ने करवाया क्या सब कुछ? क्या बोल रहे हैं आप?
ब्रिजभूषण पे कौन सा
है,
ये क्या
आरोप सिद्ध है?
मेडिकल रिपोर्ट
बीजेपी करवा रही है सब कुछ?
ब्रिजभूषण पे आरोप सिद्ध है क्या?
नहीं आई है, सिर्फ भाजपा का प्रोपोगंडा है, सिर्फ भाजपा का प्रोपोगंडा है।
एक मुझे समझ नहीं आता। पैरासिट, एक सेकंड, एक सेकंड, एक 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 सेकंड, एक एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, भाई साहब,
Medical report has not come, CCTV को किसी ने नहीं देखा।
अब ज्यादा हो गया अभी जी, ये
भाई साहब, शांत होइए
बिल्कुल
अब इनका, अब इनका असली चेहरा सामने आया है, अब
आप, शांत होइए, एक सेकंड। देखिए,
जब वो आएगा तब बोलो ना,
असली चेहरा सामने आया।
एक एक एक
अभी तो
ये महिला
सेकंड, एक सेकंड
बीजेपी का प्रोपोगंडा है।
हिंसा पे क्या सोचते हैं?
सर, सर देखिए, स्वाति मालीवाल के साथ जो घटना हुई वो बहुत ज्यादा निंदनीय है और उसको अगर कोई व्यक्ति डिफेंड करने का प्रयास कर रहा है तो वो उससे भी ज्यादा निंदनीय है।
में देखो।
Point number one, point number one, point number two, paracetamol साढ़े पांच सौ एमजी से साढ़े छह सौ एमजी की हो जाए, मोदी जिम्मेदार है। स्वाति मालीवाल, स्वाति मालीवाल की kejriwal के घर में कुटाई पिटाई हो जाए तब नरेंद्र मोदी जिम्मेदार है। सो, मतलब सोच के देखिए, सांस लेते हैं तो मोदी जिम्मेदार है, सांस नहीं ले रहे तो नरेंद्र मोदी जिम्मेदार है। मुझे समझ नहीं आती भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी से पॉलिटिकल ऑब्सेशन होना इनका लाजमी होगा, लेकिन कम से कम लॉजिकल तो रखने अपनी बात को, ये लोग तो बिलीव करें। मैं फिलहाल इस कार्यक्रम को यहीं समाप्त करता हूं। आप सबने मुझे अपना समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया, लेकिन ये विषय बहुत महत्वपूर्ण है।